परंतु कामदेव की कोई भी कला मुली पर असर नव कर सके, तब तो पापी कामदेव अपने ही नाश के भैसे डर गया, लक्षमी पती भगवान जिसके बड़े रक्षत हो, भला उसकी सीमा मर्यादा को कोई दबा सकता है, तब अपने सहाय को समेथ कामदेव ने बहुत डर कर और अपने मन में हार मान कर बहुत ही आर्थ, दीन वचन कहते हुए मुनी के चर्णों को जापकड़ा, नारज जी के मन में कुछ भी क्रोध ना आया, उन्होंने प्रिय वचन कहकर कामदेव का समाधान किया, तब मुनी के चर्णों में सिर्णवा कर और उनकी आग्या पाकर कामदेव अपने सहाय को सहित लोट गया, देवराज इंद्र की सभा में जाकर उसने मुनी की सुशीलता और अपनी करतूद सब कही, जिसे सुनकर सब के मन में आश्चर्य हुआ और उन्होंने मुनी की बढ़ाई करके श्री हरी को सिर्णवाया, तब नारज जी शिर्जी के उन्हें नारज जी को अत्यंत प्रिय जान कर इस प्रकार शिक्षा दी, हे मुनी मैं तुमसे बार-बार विनती करता हूँ, कि जिस तरह यह कथा तुमने मुझे सुनाई है, उस तरह भगवान श्री हरी को कभी मत सुनाना, चर्चा भी चले तब भी इसको छिपा जाना, यद्यपी शिवजी ने यह हित की शिक्षा दी, पर नारज जी को वह अच्छी नहीं लगी, हे भरद्वाज, अब कवतुक, तमाशा सुनू, हरी की इच्छा बड़ी बलवान है, श्री राम चंद्र जी जो करना चाहते हैं, वही होता है, ऐसा कोई नहीं जो उसके चल दिये, एक बार गान विद्या में निपुण मुनिनात नारज जी हाथ में सुन्दर भीना लिये, हरी गुन गाते हुए, शीर सागर को गए, जहां वेदों के मस्तक स्वरू, मूर्तिमान वेदान तत्व, लक्षमी निवास भगवान नारायम रहते हैं, राम निवास भ दिनों पर दया की, यद्यपी श्री शिवजी ने उन्हें पहले से ही बरज रखा था, तो भी नारज जी ने कामदेव का सारा चरित्र भगवान को कह सुनाया, श्री रगुनात जी की माया बड़ी ही प्रबल है, जगत में ऐसा कौन जन्मा है जिसे वह मोहित न कर दे, भग के लिए तो कहना ही क्या है, हे युनी, सुनिए, मोह तो उसके मन में होता है, जिसके रिदय में ज्यान वैराग्य नहीं है, आप तो भ्रम्मचर्य व्रत में तत्पर और बड़े धीर गुद्धी है, बला कहीं आप वो भी कामदूर सता सकता है, नारुच जी ने अभिमान के साथ कहा, भगवन, यह सब आपकी कृपा है, करुणा निधान भगवान ने मन में विचार कर देखा, कि इनके मन में गर्व के भारी व्रक्ष का अंकुर पैदा हो गया है, मैं उसे तुरंत ही उखाड फेकूंगा, क्योंकि सेवकों का हित करना हमारा प्रण है, मैं अवश्य ही वह उपाय करूंगा, जिससे मुनी का कल्यान और मेरा खेल हो, तब नारुच जी भगवान के चणों में सिर्णवा कर चले, उनके रिदय में अभिमान और भी बढ़ गया, तब लख्मी पती भगवान ने अपनी माया को प्रिग्रित किया, अब उसकी कठिन करनी सुनो, उस हरिमाया ने रास्ते में साव योजन चार सो कोस का एक नगर रचा, उस नगरी भाती भाती की रचनाई लक्षमी निवास भगवान विश्नु के नगर वैकुंट से भी अधिक सुन्दर थी, उस नगर में ऐसे सुन्दर नर्नारी बस्ते थ मानु बहुत से कामदेव और उसकी स्त्री रतीही मनुष्य शरीर धारण के हुए हो, उस नगर में शीन मीधी नाम का राजा रहता था, जिसके यहां असंख घोडे, हात्री और सेना के समुहा टुकडियां थे, उसका वैभव और विलास सौ इंद्रों के समान था, तेज, बल और नीती का घर था, उसके विश्म मोहिनी नाम की एक ऐसी रूपवधी कन्या थी, जिसके रूप को देखकर लक्षमी जी भी मोहित हो जाए वह सब गुणों की खान भगवान की माया ही थी, उसकी शोभा का वर्णन कैसे किया जा सकता है, वह राज कुमारी स्वयंबर करना चाहती थी, इससे वहाँ अगनित राजा आए होए थे खिलवाडी मुनी नारज जी उस नगर में गए और नगरवासियों से उन्होंने सब हाल पूछा, सब समाचार सुनकर वे राजा के महल में आए, राजा ने पुझा करके मुनी को आसन पर बैठाया फिर राजा ने राजकुमारी को लाकर नारज जी को दिखलाया और पूछा की, ही नाथ, आप अपने रिदय में विचार कर इसके सब गुण दोश कहिए उसकी रूप को देखकर मुनी वैराग्य भूल गए और बड़ी देर तक उसकी और देखते ही रह गए उसकी लक्षण देखकर मुनी अपने आपको भी भूल गए और रिदय में हर्शित हुए पर प्रकट रूप में उन लक्षणों को नहीं कहा लक्षणों को सोच कर वे मन में कहने लगे कि जो इसे ब्याहेगा वह अमर हो जाएगा और रणभूनी में कोई उसे जीत न सकेगा यह शीन नीधी की कन्या जिसको वरेगी सब चर अचर जीव उसकी सेवा करेंगे सब लक्षणों को विचार कर मुनी ने अपने रिड़े में रख लिया और राजा से कुछ अपनी ओर से बना कर कह दिया राजा से लड़की के सुलक्षण कहकर नारग जी चल दिये पर उनके मन में यह चिन्ता थी कि मैं जाकर सोच विचार कर अब वहीं उपाय करूँ जिससे यह कन्या मुझे ही वरे इस समय जब तब से तो कुछ हो नहीं सकता हे विधाता मुझे यह कन्या किस तरह मिलेगी इस समय तो बड़ी भारी शोभा और विशाल सुन्दर रूप चाहिए जिसे देख कर राजकुमारी मुझे पर लिट जाए और तब जैमाल मेरे गले में डाल दे एक कान करू की भगवान से सुन्दर का मांगू पर भाई उनके पास जाने में तो बहुत देर हो जाएगी किन्तू श्री हरी के समान मेरा ही तो भी कोई नहीं है इसलिए इस समय वे ही मेरे सहायक हूँ उस समय नारग जी ने भगवान की बहुत प्रकार से विनती की तब लीला मै कृपालू प्रभू वही प्रकट हो गए स्वामी को देखकर नारग जी के नेत्र शीतल हो गए और वे मन में बड़े ही हर्शित होए कि अब तो काम बनी जाएगा नारग जी ने बहुत आर्थ दीन होकर सब कथा कह सनाई और प्राधना की कि कृपा कीजिए और कृपा करके मेरे सहायक बनिए हे प्रभो आप अपना रूप मुझ को दीजिए और किसी प्रकार मैं उस राजपन्या को नहीं पा सकता हे नारग जिस तरह मेरा हित हो आप वही शीगर कीजिए मैं आपका दास हूँ अपनी माया के विशाल बल दे दीन दयालू भगवान मन ही मन हसकर बोले हे नारग जी सुनो जिस प्रकार आपका परंखित होगा हम वही करेंगे दूसरा कुछ नहीं हमारा वचन असत्य नहीं होता हे योगी मुनी सुनिए रोग से व्याकुल रोगी कुपथ्य मांगे तो बैद्य उसे नहीं देता इसी प्रकार मैंने भी तुमारा हित करने की ठानली है ऐसा करकर भगवान अंतरधान हो गए भगवान की माया की वशिभूत हुए मुनी ऐसे मूड हो गए कि वे भगवान की अगुड स्वश्ट वानी को भी न समझ सके रिशीराज नारद जी तुरंत वहां गए जहां स्वयंबर की भूनी बनाई गई थी राज लोग खूप सच धजकर समाज सहित अपने अपने आसन पर बैठे थे मुनी नारद मन ही मन प्रसन्य हो रहे थे कि मेरा रूप बड़ा सुंदर है मुझे चोड कन्या भूल कर भी दूसरे को न वरेगी कृपा निधान भगवान ने मुनी के कल्यान के लिए उन्ही ऐसा खुरूप बना दिया कि जिसका वर्णन नहीं हो सकता पर यह चरित कोई भी न जान सका सब ने उन्ही नारद ही जानकर प्रणाम किया वहां दो शिब जी के गणभी थे वे सब भेद जानते थे और ब्रामन का वेश बना कर सारी लीला देखते फिरते थे वे भी बड़े मौजी थे नारद जी अपने रिदय में रूप का बड़ा अभिमान लेकर जिस समाज पंती में जाकर बैठे थे ये शिब जी के दोनों गणभी वही बैठ गए ब्रामन के वेश में होने के कारण उनकी इस चाल को कोई न जान सका वे नारद जी को सुना सुना कर व्यंग बचन कहते थे भगवान ने इनको अच्छी सुन्दरता दी है इनकी शोबा देखकर राजकमारी जीजी जाएगी और हरी वानर जानकर इनी को खास तौर से वरेगी नारद मुनी को मुम हो रहा था क्योंकि उनका मन दूसरे के हाथ माया के वश में था शीव जी के गण बहुत प्रसन्न होकर हस रहे थे यद्यपी मुनी उनकी अटपटी बाते सुन रहे थे पर गुद्धी भ्रम में सनी हुई होने के कारण वे बाते उनकी समझ में नहीं आती थी उनकी बातों को वे अपनी प्रशन्सा समझ रहे थे इस विशेश चरित को और किसी ने नहीं जाना केवल राज कन्या ने नारद जी का वहरूत देखा उनका बंदर का सा मूँ और भयंकर शरीर देखते ही कन्या के रदय में कोद उत्पन हो गया तब राज कुमारी सक्षियों के साथ लेकर इस तरह चली मानो राज हंसिनी चल रही है वह अपने कमर जैसे हाथों में जैमाला लिये सब राजाओं को देखती हुई गूमने लगी जिस और नारद जी यूट के गर्द में खूले बैठे थे उस और उसने भूल कर भी नहीं ताका नारद मुनी बार-बार उचकते और छट पटाते हैं उनकी दशा देखकर शिर जी के गण मुस्कुराते हैं प्रुपाली भगवान भी राजा का शरीर धारन कर वहां जा पहुँचे राजकुमारी ने हरशित होकर उनकी कले में जैमाला डाल दी लक्षमी निवास भगवान दुलहिन को ले गए सारी राजमंडली निराश हो गई मोह की कारण मुनी की बुद्धी नश्ट हो गई थी इससे वे राजकुमारी को गई देख बहुत ही विकल हो गई मानो गाट से चूट कर मणी गिर गई हो तब शिर जी के गणों ने मुस्कुरा कर कहा जाकर दरपण में अपना मुह तो देखिये ऐसा कहकर वे दोनों बहुत भाईबीत होकर भागे मुनी ने जल में जाक कर अपना मुह देखा अपना रूप देखकर उनका क्रोध बहुत बढ़ गया उन्होंने शिक जी के उन गणों को अत्यंत कठोर शाप दिया तुम दोनों कप्ती और पापी जाकर राक्षस हो जाओ तुमने हमारी हसी की उसका फल चको अब फिर किसी मुनी की हसी करना मुनी ने फिर जल में देखा तो उन्हें अपना असली रूप प्राप्त हो गया तब भी उन्हें संतोश नहीं हुआ उनके होड फड़क रहे थे और मन में प्रोध भरा था तुरंधी वे भगवान कमलापती के पास चले मन में सोचते जाते थे जाकर या तो शाप दूँगा या प्राण दी दूँगा उन्होंने जगत में मेरी हसी कराई दैत्यों के शत्रु भगवान हरी माया के वशिबूत होने के कारण मन में चेत नहीं रहा